नमस्कार सर मेरा नाम राजु है काफी सारी लोगों ने मुझसे NPS के बारे में कोश्टन पूछा है तो NPS के बारे में देखते हैं इसमें 4 तरह का केटेगरी है पहला केटेगरी है एक्टिव च्वाइस जहाँ पे 25 साल के एज में 50 साल तक एक्विटी में इन्वेस्टमेंट 75% रहने वाला है बाकि बाद के एज में 50 साल के बाद 0.5% के रेट से ये कम होता जाएगा और 60 साल के एज में एक्विटी पोर्षन 50% रह जाएगा और हमेशा 50% ही रहेगा दूसरा ओप्शन है ओटो 24 जहां 35 साल के एज तक 75% एक्विटी में एक्विटी में एक्विटी रहेगा और बाद में हर साल लगभग 4% के रेट से कम होता जाएगा एक्विटी एक्विटी एक्विजर और 55 साल के एज में ये 15% पे आके रुख जाएगा मतलब equity exposure 15% से फिर कम नहीं होगा तीसरा option है moderate life cycle fund जहाँ पे 35 साल के age तक माल लिजी आपने 20 से नवगरी शुरू किया तो 35 साल के age तक 50% equity exposure रहेगा और बाद के age में हर साल equity exposure 2% से कम होता जाएगा और 55 के age में 10% पे equity exposure रहेगा उससे कम नहीं होगा बाद के पैसा debt instrument में रहेगा चौथा केटेगरी है conservative life cycle fund यहाँ पे 35 साल के age तक 25% equity exposure रहेगा और बाद के साल में लगबग 1% के rate से वो कम होता जाएगा और 55 के age में 10% minimum रहेगा बाद की 90% पैसा debt instrument में रहेगा इन चारों के combination में यदि मुझसे पूछा जाए तो मैं यह पहला category active choice के fund में invest करना पसंद करूँगा इसका यदि mathematical calculation किया जाए तो इस तरह से कि माल लेते हैं कि कोई NPS में 20 जरपे पर मंत का subscription करते हैं तो उसका 75% कितना होता है 15,000 रुपया और 25 साल के age से अगर नौकरी सुरू किया और 50 साल के age तक 75% equity में invested रहना जरूरी है तो 25 साल के age से सुरू किया आने वाले 25 साल तक 20,000 का 75% होगा 15,000 रुपया पर मंत चलते रहेगा और 12% का return ही equity से expect करूँ तो टोटल 25 साल में invest कर देंगे 45 लाग रुपया और उसका maturity value बनेगा 2,84 लाग रुपया दूसरा जो 5,000 रुपया बचा ये debt instrument में जाएगा पाँजर पर मंत 25 साल तक 50 साल के age तक 25 साल तक 5% का rate ही calculate करूँ debt instrument से तो टोटल पैसा invest करेंगे 15,000 लाग रुपया और maturity value बनेगा लगबग 29,000 लाग रुपया तो इन दोनों को अगर जोडते हैं एक पाठ है 75% और एक पाठ है 25% यहाँ पे हमने पैसा accumulate किया 15,000 के दर से 2,84,000 लाग रुपया और जबकि 5,000 रुपया यहाँ पे invest हो रहा है और ये 25 साल में 50 साल के age में बनाया 29,000 लाग रुपया दोनों को जोडते हैं तो 3,13,000 लाग रुपया बनता है यह वो पहला च्वाइस है जहाँ पे मैं अपना पैसा invest करना चाहूँगा आपको mutual fund SIP के बारे में और कुछ जानना है और यदि आप officer हैं तो मेरे नमर 9929641265 पे मुझे whatsapp कर सकते हैं 4-5 officer मिलके आप अपने office में हमसे google meet पे जूड़ सकते हैं अपने monthly meeting welfare meeting में आप मुझे financial planning के class के लिए बुला सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने whatsapp group में जरूर सेर करें थैंक्यू सो मच जो लोग मुझे youtube और facebook पे देख रहे हैं online link में जाके आप mutual fund का account मेरे साथ खोल सकते हैं मैं एक financial advisor हूँ एक बार account open हो जाए फिर आप मुझे से whatsapp करके पूछ सकते हैं कि आपको 1100 या 2200 का ISIP कहां पे लेना चाहिए जब आपका knowledge और confidence बढ़ जाए तो आप इसमें ज़्यादा पैसा invest करने का सोच सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो like and subscribe जरूर करें thank you so much